हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं डिफरेंशिएशन जो क्लास ट्वेल्व का है। बहुत सारे बेसिक से चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो आप ऑलरेडी क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके होंगे, और उनकी मैं बहुत ही छोटा शॉर्ट में उसे मैं एक बार रिवाइज़ कराने की कहता हूँ। सबसे पहले आपने क्या होगा कि सिंपल से फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना सीखा होगा, और एक सीखा होगा प्रोडक्ट रूल, एक सीखा होगा आपने प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल में क्या आपने सीखा होगा, जैसे y is equal to u into v, u and v are the function of x, you have to find to differentiate the function y with respect to x, then you can write here dy upon dx is equal to du upon dx into v plus dv upon dx into u। यहाँ हो गया कि y का डिफरेंशिएशन करना है किसके, x के रेस्पेक्ट में। तो क्या करना है आपको, पहले फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना है x के रेस्पेक्ट में और सेकंड फंक्शन को एज ए प्रोडक्ट फॉर्म में लिखना है। फिर बीच में आपको प्लस के साइन देना है और इसके बाद सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना है और जो पहला फंक्शन है एज ए इंटू के फॉर्म में लिखना है। ये हो गया आपके पास प्रोडक्ट रूल। अब इसके बाद है डिवाइड रूल। डिवाइड रूल ये आप क्लास इलेवेंथ में पढ़े होंगे, अगर आपने नहीं सीखा तो एक बार देख लीजिए। जैसे y is equal to है u upon v, where u and v are the function of x, you have to differentiate y with respect to x, then how do you derivate it, तो dy upon dx is equal to du upon dx into v। देखिए u का डिफरेंशिएशन इंटू v, यहाँ पे देना है माइनस, देखिए यहाँ पे क्या था प्लस, और यहाँ क्या देना है डिवाइड रूल में माइनस, यहाँ लिखेंगे dv upon dx into u, और अपॉन में जो यहाँ पे है डिनोमिनेटर में फंक्शन है उसका स्क्वायर, अगर x है तो x का स्क्वायर, t है तो t का स्क्वायर, टेन है तो टेन का स्क्वायर, जो भी फंक्शन होगा डिवाइड में उसका क्या करना है, स्क्वायर करना है। तो ये क्लास इलेवेंथ में पढ़े होंगे। अच्छा, क्लास इलेवेंथ में एक और छोटी सी फंक्शन के बारे में आपने टॉपिक देखा होगा जिसे कहते हैं चैन रूल, और क्लास ट्वेल्व में बहुत ज़्यादा यूज होने वाला है। तो आइए अब यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे चैन रूल, जो क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्व दोनों में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्लास ट्वेल्व यहाँ से आपका बेसिक स्टार्ट हो जाएगा chain rule. Chain rule basically है क्या चीज़, जैसे क्या था पहले आपके पास एक सिंपल फंक्शन होता था, पर यहाँ पे फंक्शन नहीं रहेगा, फंक्शन के साथ अटैच और फंक्शन रहेंगे, ना तो प्रोडक्ट फॉर्म में रहेगा और ना ही डिवाइड फॉर्म में, बस वो फंक्शन ही रहेगा, लेकिन वो पर्टिकुलर एक फंक्शन ना होकर के मोर देन वन फंक्शन कहलाएगा। जैसे आइए मैं अभी लिखता हूँ, सपोज कर लेते हैं y is equal to sine x का आप जानते हैं differentiation, y is equal to sine x है तो इसका डिफरेंशिएशन होता है cos x, लेकिन ये sin x ना होकर कैसे हो गया एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, ये क्लास ट्वेल्व का एक मैथमेटिक्स में है क्वेश्चन। तो क्या हो जाएगा y is equal to sine x square plus five. अब देखिए इसको कैसे, इसको हम क्या करते हैं डिफ्रेंशिएट करते हैं, क्योंकि x square plus five single function दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि साइन एक फंक्शन है, अगेन इसके जो एंगल था उसमें भी क्या हो गया एक फंक्शन हो गया, तो कैसे डेरिवेट करते हैं। तो सबसे पहले प्रॉब्लम कहाँ आ रहा है आपको, जैसे कि y is equal to sine x होता तब तो ठीक है, y is equal to sine theta होता तब तो ठीक है, बट प्रॉब्लम है कि थीटा की जगह पे कुछ और है, तो सबसे प्रॉब्लम क्रिएट आपको ये कर रहा है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे कुछ और मानेंगे। जैसे लिखेंगे कि let X square plus five is equal to t मान लिया हमने, तो y क्या हो जाएगा, y is equal to sine t। अब देखिए y कैसा दिखने लगा, साइन t। अब ये बहुत ईजी हो गया क्योंकि साइन टी का डेरिवेटिव करना काफ़ी इजी हो गया, लेकिन यहाँ जो y है किसके रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, t के रेस्पेक्ट में, जबकि यहाँ मुझे y किसके रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है, x के रेस्पेक्ट में डेरिवेट करना है, लेकिन यहाँ किसके रेस्पेक्ट में डेरिवेटिव होगा, t के रेस्पेक्ट में। तो हम लिखेंगे डिफ्रेंशिएट, ऐसे लिख देंगे आप, differentiate with respect to t, यहाँ क्या लिखेंगे t, तो यहाँ हो जाएगा हमारा dy upon D T, तो साइन टी का क्या हो जाएगा, कॉस टी। यहाँ इजी हो गया, लेकिन हमें चाहिए था dy upon D x, तो सबसे पहले टी आपने क्या माना, यहाँ लिखेंगे now t is equal to x square plus five. अब देखिए ये टी जो फंक्शन है किसमें है, एक्स में है। अब इस टी का डेरिवेटिव किसमें करेंगे, एक्स में करेंगे, तो लिखेंगे differentiate with respect to x, तो यहाँ लिखेंगे हम लोग डी टी, किसको डेरिवेट कर रहे हैं, टी को, तो d t upon d x is equal to, देखिए एक्स स्क्वायर के क्या हो जाएगा, टू एक्स। ये आप जानते होंगे फॉर्मूला, पावर पहले पावर में से कम और कांस्टेंट का क्या होता है, जीरो, यानी क्या हो गया टू एक्स। अब ये हो गया मेरे पास, ये हो गया इंडिविजुअल डिफ्रेंशिएट हो गया, लेकिन मुझे तो इसका चाहिए था कंप्लीट, तो अभी हम लोग लिखेंगे कि d y upon d x is equal to d y upon d t into d t upon d x. अब देखिए ध्यान से, यहाँ डी टी अपॉन में है, यहाँ डी टी न्यूमरेटर में है, चाहे तो ये दोनों कट जाएगा तो फाइनली क्या बचेगा, d y upon d x. लेकिन आपको कट नहीं करना है, आपको देखिए लिखना है d y upon d t कितना लिखा है आपने, कॉस टी, तो लिखेंगे यहाँ पे इसके बदले में कॉस टी इंटू इसके बदले में क्या लिखेंगे, टू एक्स, तो फाइनली लिखेंगे टू एक्स कॉस टी, और टी को अगेन से आपको पुट कर देना है जो आपने टी का वैल्यू माना है, तो आप लिखेंगे टू एक्स कॉस टी कितना माना था आपने, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, तो ऐसे लिख देंगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। ये हो गया आपका final d y upon d x. तो इस तरह से क्लास ट्वेल्व में बनाना है, बट एग्जैक्टली ये एलेवेंथ में आपने पढ़ा है, इस पार्ट को हमने समझाने के लिए आपको बताया है कि किस तरह से आपको समझ में आएगा। अगर ये पार्ट ऑलरेडी आप जानते हैं तो फिर डायरेक्ट लिखना शुरू करेंगे। ओके, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखेंगे। एग्जाम्पल से सीखते हैं, जैसे कि y is equal to आपके पास इस तरह से हो गया है ना, यहाँ पे देखिए टेन ई के power x plus five x square plus six. अब देखिए ये फंक्शन है आपके पास, चूँकि टेन एक्स होता तो इजी है, या ई के पावर एक्स होता इंडिविजुअल तो भी इजी होता, five x square plus six होता इंडिविजुअल तो भी इजी होता। लेकिन देखिए इसमें कितने फंक्शन इन्वॉल्व है, क्या हो जाएगा? आपके पास एक ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन है, साथ में एक्सपोनेंशियल फ़ंक्शन है एंड एल्जेब्रिक फ़ंक्शन है। Trigonometric function, exponential function and algebraic function, ये सभी के सभी एक साथ अटैच है। तो इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, आइए सिखाते हैं आपको, लेकिन बिना लिखे सिखाएँगे। पहला काम क्या करना है, आपको इसको भूल जाना है, यहाँ से यहाँ तक आपको मानना है कि कोई एक्स है। तो आप क्या लिखेंगे, d y upon d x is equal to tan का क्या होता है, अगर ये एक्स होता तो टेन एक्स, टेन एक्स का क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो लिखेंगे सेक स्क्वायर एक्स, एक्स की जगह पे ये है इसे लिख देंगे ई के power x five x square plus six, ये हो गया। अब देखिए चूंकि ई के पावर एक्स एक और फंक्शन था तो सबको इंटू में चलने देना है, तो यहाँ इंटू ऐसे ब्रैकेट लगा दीजिए। ई के पावर एक्स का क्या हो जाएगा, ई के पावर एक्स, बीच में प्लस है तो प्लस, फाइव एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टेन एक्स और सिक्स का क्या हो जाएगा जीरो। तो अब ये इसके साथ मल्टीप्लाई फॉर्म में है तो आप इसे पहले लिख दीजिए ई के power x plus ten x into sec square e के power x plus five x square plus six, है ना। ये प्रोडक्ट है तो इसको क्या करना है, एज it is ला के लिख दिया हमने पहले। और ये एक एक फंक्शन है, यहाँ से यहाँ तक सिंगल फंक्शन है ट्रिग्नोमेट्रिक का, इसके एंगल में एक्सपोनेंशियल एंड अलजेब्रिक फंक्शन है, तो यहाँ पे लिखना है, इसको मानना है एक, जैसे टेन एक्स होता है तो क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स, यानी यहाँ जो होता है वही लिखना है, तो सेक स्क्वायर यहाँ पे है ये लिख दिया। फिर चूंकि ये सिंगल फंक्शन था नहीं, अगेन फंक्शन है, तो अब इसको करेंगे इंडिविजुअल, ई एक्स का ई के पावर एक्स प्लस है प्लस देंगे, फाइव एक्स स्क्वायर को क्या लेंगे, क्या पावर पहले, यानी two into five, two five जब टेन एक्स और पावर में एक कम, टू था तो टू के पावर एक कम होता तो कितना हो जाता है वन, और प्लस सिक्स का जीरो। एंड फाइनली यहाँ पे आप लिख दीजिए, ये हो गया आपका डिफ्रेंशिएट इस फंक्शन का। तो काफ़ी ईजी है, कोई मुश्किल होगा नहीं। आइए एक ट्वेल्व क्लास का फिर से क्वेश्चन लिखते हैं। ओके, तो आइए क्लास ट्वेल्व के एक्सरसाइज 5.2 के कुछ क्वेश्चंस हमने आपको लिख दिया है। पहला क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी बता रखा है, जिसको मैंने डिफरेंट है ना इंडिविजुअल पार्ट में करके बनाया था, सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ है। इसके बाद आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके शेयर करना अपने दोस्तों के साथ एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने आपको क्या बताया था, जैसे यहाँ पे लिखेंगे d y upon d x, क्योंकि एक्स वाई का क्या करना चाहते हैं, डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के। तो मान लेते हैं कॉस, इसको आपको भूल जाना है, ये क्या है, एक्स है, तो कॉस का क्या होता है माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स, एक्स की जगह पे क्या है साइन एक्स, ठीक है। अब साइन एक्स एक फंक्शन है, अब इसको फिर से डिफ्रेंशिएट करना है, साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स, तो आपके पास बस ये हो गया कंप्लीट, खत्म। बस minus sine sine of x into cos x, ये हो गया सेकेंड का डेरिवेटिव। अब आइए यहाँ चलते हैं थर्ड के लिए। अब देखिए हमारे पास है y equal to sine a x plus b, a and b क्या है आपके पास, रियल नंबर है और कांस्टेंट वैल्यू है। यहाँ पे x क्या है, वेरिएबल है, तो यहाँ लिखेंगे d y upon d x is equal to sine का क्या होता है कॉस एक्स, एक्स की जगह पे जो है आप लिख दीजिए ए एक्स प्लस बी। अब एक फंक्शन है, इसको फिर से डेरिवेटिव करना है। ए एक्स का क्या होता है, ए इंटू एक्स का वन और प्लस कांस्टेंट का जीरो, तो यहाँ क्या हो जाएगा ए, फाइनली हो गया a cos x plus B. ये हो गया आपका थर्ड का डेरिवेटिव। आइए फोर के लिए हम देखते हैं। क्वेश्चन फोर है कि y is equal to sec into tan root x. अब देखिए यहाँ करेंगे differentiate with respect to x, तो d y upon d x, sec का क्या होता है sec x into tan x. आपको ये एक्स की तरह ट्रीट करना है, sec x into tan x, sec x, x की जगह पे ये टेन एक्स, टेन एक्स की जगह पे टेन रूट एक्स, तो sec x into tan x हो गया। अब बच गया ये, क्योंकि ये भी एक फंक्शन है, तो टेन का क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स। देखिए यहाँ टेन का क्या लिखेंगे सेक स्क्वायर एक्स। अब एक्स की जगह पे यहाँ क्या काम कर रहा है रूट एक्स, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे रूट एक्स। अब देखिए अब रूट एक्स फिर भी एक फंक्शन है, क्योंकि एक्स नहीं था क्या है रूट एक्स है, तो रूट एक्स का क्या होता है one upon two root x, तो रूट एक्स को क्या लिखेंगे one upon two root x. अब हो गया फाइनली ये डेरिवेटिव। या तो आप इसको क्या कर देंगे, पहले बार ले आइए ऐसे one upon two root x into, यहाँ लिख सकते हैं sec tan under root x into tan tan under root x into sec square root x. इस तरह से आप लिख दीजिए। ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर का डेरिवेटिव। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।